दोस्तों आए दिन तो mi के फ़ोन में बहुत सारा प्रॉब्लम सब आता ही रहता है, लेकिन आज के इस वीडियो में जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा बिगेस्ट प्रॉब्लम है mi के फ़ोन में अभी देखने को मिल रहा है कि आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक restart हो रहा है, ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है, फिर से ऑन होता है। तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास mi का मोबाइल है, redmi mobile है, तो आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको ऐसा सेटिंग्स, ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिससे कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो पाए। क्योंकि अगर आप ये फ़ोन यूज करते हो mi का और आपके फ़ोन में अगर अचानक से ये प्रॉब्लम आ जाए तो आप घबरा जाओगे। तो मैं आपको इसीलिए बोल रहा हूँ कि इस वीडियो को देख लीजिए, सीख लीजिए इसके बारे में, ताकि आगे आपको ये प्रॉब्लम जो अगर आपको मिले अपने फ़ोन में तो उसको ठीक कर पाएंगे। और साथ ही में अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को तो पूरा आप देख ही लीजिएगा, मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ जिससे कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि वीडियो को लाइक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग लाइक करते हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, और साथ ही में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस टाइप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने को मिलता रहेगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और साथ ही में एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिख दीजिएगा, मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा या तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से डिटेल में बताने की कोशिश करूँगा। तो आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों हमारे फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम्स होता है उसका मेन कारण जो है ना हम लोग खुद होते हैं कि अपने फ़ोन के हेल्थ के बारे में बिल्कुल ध्यान नहीं रखते हैं। तो हमेशा आपको अपने फ़ोन के हेल्थ के बारे में ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं कि अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगा करके यूज करते हैं, तो वो बहुत बड़ा गलती है, बहुत बड़ा मिस्टेक है। इससे आपका फ़ोन जो है ख़राब हो सकता है, बहुत सारा प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकता है। तो आपको अपने फ़ोन में कभी भी चार्जिंग पे लगा करके यूज नहीं करना है, ये आपको देखना है, यहाँ पे ध्यान रखना है। लेकिन अब आपके फ़ोन में मान के चलिए ये प्रॉब्लम आ गया कि ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है, restart होता है, तो अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, क्योंकि आपके फ़ोन में तो ये प्रॉब्लम आ गया है। तो मैं आपको तीन सेटिंग्स इस वीडियो में बताने वाला हूँ जिससे कि आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ क्या क्या करना है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको सबसे पहले करना है कि अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं फ़ोन को स्विच ऑफ कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने फ़ोन को स्विच अप कर दिया है। उसके बाद इसको फिर से ऑन करना है। तो ऑन करने के लिए आपको पावर बटन और ये वॉल्यूम अप बटन को एक साथ दबाना है, ठीक है। चलिए इसको एक साथ मैं दबाता हूँ, पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन एक साथ दबाना है। चलिए मैं यहाँ पे दबाता हूँ। तो दबाने के बाद में ये फिर से यहाँ पे ऑन होगा। ऑन होने के बाद में ये रिकवरी मोड पे जाएगा। तो चलिए इसको मैं ऑन होने देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ गया है। यहाँ पे रिकवरी मोड आ गया है। तो आपको रिबूट पे ही रहने देना है। यहाँ पे टच करोगे तो कोई भी काम नहीं करेगा, ये वॉल्यूम अप बटन और डाउन बटन से ही काम करेगा। तो आपको रिबूट पे रखना है। फिर आपको पावर बटन को प्रेस करना है। तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा जहां पे रिबूट टू सिस्टम और बैक टू मेन मेनू पे आएगा, आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको रिबूट टू सिस्टम पे ही रहने देना है और पावर बटन को फिर से प्रेस करना है। तो ये फिर से रिबूट होगा, ठीक है। फ़ोन को रिबूट होने देना है। तो दोस्तों ये फ़ोन जो है यहाँ पे रिबूट हो गया है। आपको अब दोबारा जो सेटिंग्स करना है दूसरा वाला वो किस क्या करना है आपको, उसके लिए फिर से पावर बटन को प्रेस करके इसको स्विच अप करना है दोबारा फिर से। चलिए इसको मैं स्विच ऑफ कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये फ़ोन फिर से स्विच ऑफ हो गया है। फिर से आपको पावर बटन को और वॉल्यूम अप बटन को एक साथ दबाना है, फिर से ये ऑन होगा, रिकवरी मोड पे ही जाना है फिर से। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो रिकवरी मोड पे आ गए हैं और सबसे नीचे एक ऑप्शन देख सकते हो रिपेयर मोड, ठीक है। तो आपको रिपेयर मोड पे क्लिक करना है। यहाँ पे पावर जो ये जो वॉल्यूम डाउन बटन जो है, वॉल्यूम वाला बटन डाउन वाला नीचे वाला, इसको दबा के रिपेयर मोड पे आना है, फिर से आपको पावर बटन को दबा देना है। तो ये रिपेयर मोड पे फिर से ये ऑन हो जाएगा, मतलब आपका फ़ोन फिर से रिबूट होगा और जो भी प्रॉब्लम्स होगा आपके फ़ोन में वो सही हो जाएगा। तो इसको ऑन होने देते हैं। ये फ़ोन को ऑन करने के बाद में फिर से आपको यहाँ पे एक चीज़ ये भी ध्यान देना है कि अपने फ़ोन में, ये तीसरा सेटिंग्स मैं आपको बता रहा हूँ कि अपने फ़ोन में अनवांटेड एप्लीकेशन, जो फालतू का एप्लीकेशन है उसको कभी भी इंस्टॉल करके नहीं रखना है। और आपको एक चीज़ ये भी ध्यान देना है कि जितने भी सारे एप्लीकेशन आपके फ़ोन में है सबको आपको क्लिक करके ऐप यहाँ पे मतलब क्लिक करके रखोगे, ठीक है, एप्लीकेशन को, तो ऐप इन्फो का एक बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आपको क्लियर डाटा पे नीचे क्लिक करना है और क्लियर कैचे पे क्लिक करके सभी एप्लीकेशन का कैचे डाटा आपको क्लियर कर देना है, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है, तीसरा सेटिंग से बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। लेकिन आपको फिर भी नहीं सॉल्व होता है तो नीचे कॉमेंट करके जरूर से बताइएगा, मैं आपको सारा डिटेल में एडवांस लेवल का जो सेटिंग्स वगैरह है सब कुछ मैं बताऊँगा कि आखिर आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम जो आ गया है बिगेस्ट वाला वो कैसे सॉल्व होगा, तो नीचे कॉमेंट करके बताइएगा। लेकिन जो तीन सेटिंग्स जो मैंने आपको बताया है इसको भी करके देखिए, आपका फ़ोन हो सकता है नाइन्टी परसेंट चांस है कि ठीक हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।